Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 53 है एंड दोस्तों इन सभी एग्जाम्स की आप प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है और सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि एक मांसपेशी या मांसपेशियों के समूह में इलेक्ट्रिकल गतिविधि को रिकॉर्ड करने की एक विधि को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसको इलेक्ट्रोमायोग्राफी बोला जाता है। ठीक है, option number C correct answer. Next question है, मांसपेशी के विकास के लिए क्या जरूरी है? अतिरिक्त अनुवांशिक क्षमता की अतिरिक्त अभ्यास की अतिरिक्त आराम और तनाव मुक्ति की अतिरिक्त आहार। तो दोस्तों सही ऑप्शन आप चूज कर चुके होंगे, यहाँ पे अतिरिक्त अभ्यास ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। मांसपेशियों के विकास के लिए अतिरिक्त अभ्यास जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्फोटक शक्ति का मापन निम्नलिखित किस प्रक्रिया द्वारा किया जाता है? शटल रन, शटल दौड़, सिटअप्स, भुजा लटकाना कि खड़ी सीधी दौड़। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, खड़ी सीधी दौड़, खड़ी सीधी कूद, जिसे वर्टिकल जंप बोला जाता है। Option number C correct answer हो जाएगा। ठीक है, वर्टिकल जंप किसका मापन करता है? हमारे एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग, पैरों की विस्फोटक क्षमता को मापता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबी कूद में किस प्रकार की ताकत का प्रयोग होता है? लंबी कूद यानी लॉन्ग जंप में किस प्रकार की ताकत का प्रयोग होता है? विस्फोटक ताकत का। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल तथा गति सक्षमता का सम्मिलन कहलाता है। दोस्तों मैं कई बार बता चुकी हूँ कि बल और गति दोनों का मिश्रण होता है विस्फोटक बल यानी explosive strength. Option number B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गामक कौशल सीखने की उत्तम विधि है? अनुकरण, अभ्यास, अवलोकन, स्मृतिकरण। दोस्तों गामक कौशल हमारे हाथ पैरों की जो गामक क्षमता होती है हमारे शरीर की, जैसे कि तैरना, दौड़ना, साइकिलिंग करना, आ, बहुत सारे अभ्यास करना, तो यहाँ पे गामक कौशल सीखने की उत्तम विधि क्या हो जाएगी? अभ्यास। ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों गामक कौशल यानी मोटर स्किल को सीखने की उत्तम विधि नियमित अभ्यास है। इसके अंतर्गत तैरना, दौड़ना, साइकिलिंग करना आदि सम्मिलित है। इसमें अभ्यास द्वारा और सुधार तथा परिपक्वता आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गामक गुण निम्नलिखित में से किसका आधारभूत माने गए हैं? तो दोस्तों गामक गुण निम्नलिखित में से किसका आधारभूत माने गए हैं? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी क्रीड़ा कौशल, ऑप्शन नंबर सी क्रीड़ा कौशल करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों बालक के गामक विकास यानी मोटर शक्ति के विकास में अनेक कारक प्रभावशाली होते हैं। जैसे गामक सीखने का उद्देश्य किसी शारीरिक क्रिया में सिद्धहस्त होना होता है। गामक गुण क्रीड़ा कौशल के आधारभूत माने गए हैं। बाल्यावस्था में गामक नियंत्रण स्थापित हो जाने से ही बालक बड़ा होकर साइकिल चलाना, मोटर चलाना इत्यादि जटिल गामक क्रियाओं को कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेसीआर परीक्षण में शामिल है। क्या शामिल है दोस्तों? JCR jump chin up running, यानी sergeant jump, sergeant jump, chinning and shuttle run. Option number A यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेसीआर परीक्षण मापता है। जेसीआर परीक्षण क्या मापता है दोस्तों? जैसे कि इसके अंतर्गत sergeant jump, chinning, shuttle run आता है। तो ये कौन सी क्रिया होती है? मोटर स्किल की, मोटर फिटनेस की क्रियाएं होती हैं। तो यहाँ पे क्या मापता है? तो ऑप्शन नंबर बी सामान्य गामक योग्यता यानी कि general motor fitness, option number B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परीक्षण के लिए शून्य परिकल्पना से कोई बेहतर उपकरण नहीं है। जानने के लिए क्या जानने के लिए? तो माध्यमों में प्रभावी अंतर जानने के लिए, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, किसी भी खेल में अधिकारियों यानी रेफरीज की आवश्यकता क्यों पड़ती है? दोस्तों आप सबको पता है क्यों पड़ती है, खेल के नियमों का सही पालन करने के लिए। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इससे खेल के नियमबद्ध तरीके से आयोजन कराने, कराने के लिए वो जानकार होते हैं रेफरी यानी अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैलिस्टिक प्रशिक्षण तरीका सबसे अच्छा प्रशिक्षण है क्या बढ़ाने का? दोस्तों फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने के लिए कौन कौन सी विधियां हैं? Ballistic, static, dynamic and PNF method. उसमें से बैलिस्टिक प्रशिक्षण पूछा है, किसके बढ़ाने के लिए, डेवलप करने के लिए दोस्तों होता है प्रशिक्षण? लचीलापन यानी फ्लेक्सिबिलिटी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बैलिस्टिक प्रशिक्षण तरीका शरीर को लचीलापन यानी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा प्रशिक्षण होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अच्छा अध्यापन का ढंग है। चार ऑप्शन दिया हुआ है, सैंपल अध्यापन, भाषण विधि, दो तरफ सक्रियता, अध्यापक केंद्रित अध्यापक, अध्यापन केंद्रित अध्यापन। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, दोनों तरफ सक्रियता, यानी कि इसमें सीखने वाला और सिखाने वाला दोनों सक्रिय हैं और उद्देश्य पूर्ति हेतु तत्पर होते हैं, यही सबसे अच्छा अध्यापन विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा का प्रबंध निर्भर करता है किस पे? धन की उपलब्धता पर, कि सामान की उपलब्धता पर, कि कक्षा में छात्रों की संख्या पर, कि सिखाने वाली क्रिया का प्रकार पर। तो कक्षा प्रबंधन किस पर निर्भर करता है? सिखाने वाली क्रिया के प्रकार पर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभ्य दर्शनी साधन अध्यापक की सहायता करता है क्या? क्योंकि यह क्या करता है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हो जाएगा, यह उसके पाठ को प्रभावशाली बनाता है, श्रव्य दर्शनी साधन। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम्नास्टिक कला उत्तम प्रकार से सीखी जा सकती है कैसे? सहायक सामग्री तथा उपकरणों के प्रयोग से, कि मॉडल चित्र प्रयोग से, कि भाषण प्रदर्शन से, कि मल्टीमीडिया के प्रयोग से। दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, सहायक सामग्री तथा उपकरणों के प्रयोग से जिम्नास्टिक कला उत्तम प्रकार से सीखी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरीक्षण समझा जाता है, यह अनुभव सम्मिलित करने की कला है कि एक बुद्धिमत्ता की अभिवादी है, कि यह सक्षम अवलोकन की अनुभूति है, कि यह अधीनस्थ कर्मचारियों के प्रति सहायता की अभिवृत्ति रखता है। तो दोस्तों निरीक्षण यानी किसी चीज को देखना, समझना समझा जाता है क्या? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, सक्षम अवलोकन की अनुभूति है। निरीक्षण क्या है? सक्षम अवलोकन की अनुभूति है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलों में हम कैसे घायल यानी इंजर इंजर्ड हो जाते हैं, ठीक है, क्यों हो जाते हैं दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, खेलों के नियम का पालन न करने से हम खेलों में इंजर्ड हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं, ठीक है, और घायल हो जाते हैं क्योंकि प्रतिस्पर्धी और पेशेवर एथलीट खेलों की चोटों के प्रति अति संवेदनशील होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल के क्षेत्र में कुछ दुर्घटनाएं किसकी वजह से होती हैं? खिलाड़ी के व्यवहार से, कि सामाजिक मतभेद से, कि परीक्षक के ज्ञान में कमी से, कि दोषपूर्ण उपकरण से। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि उपकरण ही दोषपूर्ण होता है, उसकी वजह से भी खेल में दुर्घटनाएं हो जाती हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कुशल प्रशिक्षण का संबंध है किससे है? त्रुटि निकालने से, कि अवलोकन करने से, कि त्रुटि ढूंढना और तथा, तथा सुधार करने से, कि दिए गए कार्य को बार-बार करने से। तो दोस्तों एक कुशल प्रशिक्षक वही हो सकता है जो उसमें त्रुटि निकाले और उसका सुधार करने का भी प्रयास करे। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, त्रुटि ढूंढना तथा सुधार करना। दोस्तों, ये कुशल प्रशिक्षण का संबंध त्रुटि ढूँढने या उपयुक्त सुधार करने से है। प्रशिक्षण, तकनीक, कौशल, ज्ञान और व्यवहार सिखाने की ऐसी प्रक्रिया है जिसका लक्ष्य किसी व्यक्ति की योग्यता और आकांक्षा के अनुरूप तरीके अपनाकर उस व्यक्ति की प्रदर्शन क्षमता में सुधार करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलीट का कौन सा मुख्य अभ्यास है जो उसे निपुण बनाता है? तो दोस्तों, लगातार अभ्यास कि लंबे समय तक अभ्यास, कि संगत अभ्यास, कि सही और पर्याप्त अभ्यास। तो दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सही और पर्याप्त अभ्यास एथलीट को निपुण बनाता है। एथलीट द्वारा किया गया अभ्यास उसके परफॉर्मेंस में सुधार लाता है, जिससे खिलाड़ी टीम वर्क में भी अपना सही योगदान दे पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं है? वैयक्तिक मतभेद का सिद्धांत, अतिभार का सिद्धांत, अभिप्रेरणा का सिद्धांत, उपयोग अनुपयोग का सिद्धांत। तो दोस्तों, इसमें आप सही आंसर टिक कर दिए होंगे। यहाँ पे अभिप्रेरणा का सिद्धांत खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं है, अन्य तीनों खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत है। तो दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत के अंतर्गत कई सिद्धांत आते हैं, जैसे कि उपयोग अनुपयोग का सिद्धांत, वैयक्तिक मतभेद का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, विशिष्टता का सिद्धांत, प्रगति क्रम का सिद्धांत, सामान्य और विशिष्ट तैयारी का सिद्धांत आदि आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुशल योजना प्रारंभ की जाती है। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, कला पर पूर्ण कुशलता प्राप्त करने के पश्चात आप कुशल योजना प्रारंभ की जाती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कम से कम प्रशिक्षणीय है? दोस्तों, यहाँ पे इस क्वेश्चन को आप कई बार देख चुके हैं। ताकत, सहनशीलता, लचीलापन, गति, इसमें कौन सा सबसे कम प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी गति है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे अनुवांशिक अनुमोदन माना जाता है? सहनशीलता, लचीलापन, शक्ति, गति। तो दोस्तों, सहनशीलता, लचीलापन, शक्ति, इन सभी को आप बाद में प्रैक्टिस द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, बट गति अनुवांशिक अनुमोदन होता है। Option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लिम्बरिंग डाउन कब करते हैं, यानी कूलिंग डाउन कब करते हैं? तो दोस्तों, आप सबको पता होगा यह खेल के पश्चात किया जाता है, यानी कूल डाउन या लिम्बरिंग डाउन को warming up, warming, warming down भी बोला जा सकता है। किसी स्पर्धा या प्रतियोगिता या प्रशिक्षण के बाद शरीर को फिर से सामान्य अवस्था में लाने के लिए लिम्बरिंग डाउन या कूलिंग डाउन का प्रयोग किया जाता है। कूलिंग डाउन शरीर को धीरे धीरे थकावट या प्रयास की अवस्था में, अवस्था से आराम या लगभग आराम की दशा में लाने की प्रक्रिया होती है। इसका अति महत्वपूर्ण उद्देश्य लैक्टिक अम्ल के स्तर को घटाना होता है तथा दिल की धड़कन और श्वास दर को सामान्य करना होता है। लिम्बरिंग डाउन यानी ठंडा होना क्रिया किसी प्रशिक्षण कार्यक्रम या खेल प्रशिक्षण के तुरंत बाद अत्यंत आवश्यक और लाभदायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी प्रतियोगिता के बाद यह प्रशिक्षण लाभदायक है। Warming up, circuit training, limbering down यानी ठंडा होना, भारोत्तोलन। तो दोस्तों option number C limbering down ठंडा होना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक प्रशिक्षण के बाद कूल डाउन जरूरी होता है, क्यों होता है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं। यह ऑक्सीजन लेने की क्षमता बढ़ाता है, श्वास दर को सामान्य करता है, लैक्टिक अम्ल का स्तर घटाता है, एड्रिनल का स्तर घटाता है। दोस्तों इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? तो दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन सही लग रहा है, यह ऑप्शन नंबर बी और सी, क्योंकि यह श्वास दर को सामान्य भी करता है कूलिंग डाउन, और लैक्टिक अम्ल का स्तर भी घटाता है, जिससे हमारी थकावट कम होती है। तो यहाँ पे बी और सी दोनों करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम के बाद शांत होना महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह शांत होना यानी कि दोस्तों कूल डाउन यानी लिम्बरिंग डाउन, इससे आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो व्यायाम के बाद शांत होना महत्वपूर्ण है क्योंकि यह क्या करता है, लैक्टिक अम्ल को निकालता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच से दस मिनट का मंद गति से टहलना निम्न स्तर के व्यायाम का विस्तार कहलाता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, कूल डाउन यानी पांच से दस मिनट का मंद गति से टहलना, निम्न स्तर की व्यायाम करना विस्तार और कूल डाउन कहलाता है। ठीक है, खेल या शारीरिक श्रम करने के पश्चात शरीर को सामान्य स्थिति में लाने के लिए कूल डाउन किया जाता है, जो अति अनिवार्य होता है। यह हमारे हृदय की बढ़ी हुई धड़कन को धीरे धीरे सामान्य करता है, शरीर को थकाव, थकावट से निजात दिलाने में सहायक होता है, यानी लैक्टिक अम्ल को घटाता है। तो दोस्तों ये था test and test measurement and sport training से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए हुए थे वो सभी क्वेश्चंस आज समाप्त होते हैं। एंड नेक्स्ट वीडियो से खेल मनोविज्ञान एवं दर्शन शास्त्र से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका सीरीज चालू होगा। तो दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों थियोरेटिकल टॉपिक जितने भी बचे हुए हैं उसको भी मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूंगी। एंड जो MCQ सीरिज है ये डेली बेसिस पे चलता रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहेगा, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियो बना सकूंगी। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो है मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।